गुद मॉर्निंग क्लास आए हम लोग वन वर्ड सब्स्टिचूशन देखते हैं शिक्स नंबर से सुरुआत करेंगे थर्टीन तक आएंगे इसे बीदिंग वेर ग्रेण इस्टोर समझेगा एक ऐसी इमारत वेर जहां ग्रेण अनाज को केफ्ट रखा जाता है और भंडार के जाता है जाता है एक ऐसी इमारत जहां पर अन्हान को डया किया रखा जाता या उसको भ़ंढालिद किया जाता उस सिक्रमिन आज रखने का जगह अफिक्सियस नेम यूजड वाई आउथर लेखक के द्वारा एक फिक्सियस मतलब बनाबटी नाम जो यूज़ किया जाता है ठीक है या उप नाम उसको बोलते है स्यूडो नीम जैसे लेखक जो था न अपने किताब जब लिखते हैं या कहानी कुछ लिखते हैं तो वह अप प्रफड जब अपना उप नाम रखते हैं या कोई दूसरा नाम रखते हैं तो उसी कमनों क्या कहते हैं शीव देन याद रहेगा फिक्सियस नेम याद रखिया फिक्सियस नेम अपर्शन बिदाउट ए सेटल्ड होम और रेगुलर ओवर तू वांडर्स प्रॉम प्लेस त अपर्शन बिदाउट सेटल्ड हो एक ऐसाद में कोई ब्यक्ति जो क्या करता बिना अस्थाई निवास के या एरेगुलर ओवर कोई नियमित काम के फू जो वांडर्स इधर उधर भटकता है प्रम प्लेस टू प्लेस एक जगह से दूसरे वांडर्स वांने बिना लक्च क भटकना और जीवन जीता है भीख मांगर कुछ चीज करके भीख मांगर उसको बोलते हैं वैग्रेंट क्या है तो आप बोलेगा कि एक ऐसा आदमी जिसका कोई अस्थाई घर नहीं होता है और जो कोई काम नहीं करता नियमित रुप से और जो इधर उधर बीना लक्च के भ भीख मांगे उसको क्या मोलते हैं वैग्रेंट बोलते हैं अगला नाइब्स अपर्शन अनिमल और प्लांट बिलॉंग अरिजनली टू हो पलेस अपरसन कोई ब्यक्ति जानवर या पौधा बिलॉंगी होरीजन आप्लेस्ट किसी अस्थान पर ओर ऊरिजनली मतला ओरीजनल औरिजनाली जिसको बोलते हूं मुल रूप से कहिए निवास करता है कोई पउधा जहां से उसके उत्पात्ती हुए उस जगह को हम लोग क्या बोलते हैं नेटीव बोलते हैं जन्म जात बोलते हैं जासे हमलोग कि में टीव भीलेज्ज बसंथपूर है चाहे मोजम्मा है चाहे सहरत पूलसी है अईसे नो बते हो चाहे गौराही है तई सब क्या हुआॉआ तुम्हारा इन निटीव वह मने वही पर तुम्हारा जन्म हुआ तो इस परसाइणिमल और प्लांट बिलाउंगी ऑ यहां से वह ओरिजनली रूप से मुख रूप से क्या करतीया है निवास करता है उसी को बोलते हैं नेटेग आए स्टुडेंट फू आइडली और विदावट एक्सक्यूज अपसेंट हीमसेल हरसेल फ्रॉम एसकूल एक ऐसा विद्यार थी जो आइडली और विदावट एक्स क्यूज माफी मांगे हुए या बिना अनुमाती लिए हुए अब सेंट अपने आपको क्या करता है अनुपस्तित हो जाता है खुद कहां से प्रॉम स्कूल से उसी को क्या करते हैं टुरियेंट बोलते टुरियेंट ठीक है यानि एक ऐसा विद्यार थी जो और बीना पूछ निमन अर पलांक है मच बिलो दा इस वरां खाल अर्पशन ओव्यक्ति जानवर पौधा मच बिलो जादा क्या होता है नीचे होता था इस वाल आए जो सामान हाइट होता हुँचाही होता है उश्री को डॉर्व भॉष्यारॉ więc फीर्ट को आदम में नुर्मल को कि नुर्मल है। मैंनुस्का फिर्ट कयो होता ही दमेंfestिये लेकिन अगर उससे नीचे आजाएं चार सी के नीचे आजए चार से ऊपर चलेगा सब चार पॉइंट सम्थिंग रहे चार पॉइंट पांच रहे ना लेकिन चार से जैसे नीचे आज तो नॉर्मल होगे तो उसको अम लोग क्या करते हैं ड्वार्त बाउना करते हैं सामान उचाय से नीचे हो जाना ट्रेड एक ब्यापार दैट इस प्रोविटेड वाइल लॉग एक कोई ब्यापार जो प्रोविटे मना ही है कानून के द्वारा यह नहीं कर सकते हो जैसे अपने बिहार में सराब का ब्यापार करना रोक है यह लिगल भी नहीं है अच्छा ऐलाव लेकिन कोल जाब करते हो जोटा और भांग का खेती करना आप नहीं लगा सकते तरेट इस प्रमेटिर वाइलोग एक ऐसा बैपार जो कि कानून के द्वारा मनाही की जाती उसको इलिशीट बोलते है गयर कामी मी बोलते है इलिशीट ठिक पर्पेक्ट बेलेज एक ऐसा राज जो पर्फेक्ट में सुलने उसको बोलते है एकुलिबिरियम क्या बोलते हैं मतलब होटा सीट of perfect balance equilibrium भेलेस क्या मतलब बिल्कुल संतुलित हैं उसी को बोलते हैं आप आईए हम लों को हिंदी पर जाद नहीं ध्यान देना इंग्लिस से इंग्लिस याद करने का को सिस्टम अब ऐसी याद रखना जैसे हम पूछेंगे आप बिल्डिंग वेर ग्रेनी स्केफ्ट रेस्टोर्ट आपको याद मचे ग्रेंगी हमें हिंदी से कोई लेना देना अगर अंग्रेज परहेगा तो क्या वो हिंदी समझेगा त अपने मून नाम को चुपा कर दूसरा नाम रखता है उसको सीडोनेम करते हैं आप पर्शन बिदाउटे से डल्ठों और रहूलर वर्खु वांडर्स प्रम वन प्लेस टुद अनादर प्लेसा या बिना काम के जो इधर उदर बिना मतलब का है एक जास तुसरे जब घूमत पौधा जो कि ओरिजनली मुख रूप से किसी जगह से बिलों करता है निवास करता है नहीं उसको नेटिव बोलते हैं स्टुदेंट वह एडले और विदाव टेक्स को अप्सेल्फ और हरसल प्रम स्कूल कोई बिदावती जो बिना सूचना के बिना सूचना के क्या करता है स्कूल से अनुपस्त सुजाता है उसको ट्रुएंट बोलते हैं अपरसन एनिमल प्लांट मच बिलो दा यूजवल हाइट एक ऐसा ब्यक्तिया कोई ब्यक्ति या जानवर या फोधा जो कि सामान उचाई से नीचे होता है बिलो होता है उसको ड्वार्प करते हैं अट्रेड पर लगा इसको क्या बोलते हैं बार वर पढ़िए इंग्लिस मजदार सब्सक्राइब इंट्रेस्टिंग सब्सक्राइब मजा आता है इस तना आसान कोई नहीं उच्छों नहीं है वाग भर रिवाइस कोष्टाई ऐसी पढ़िए एकदाम सुरू लगा यह बिलिंग विर सब्सक्राइब इस नेम यूजड वाय ओथर सुड़ो ने खुब पढ़िए खुब पढ़िए खुब पढ़िए मजा जाए एक वार जब इंग्लिस का नसा चरेगा ना कभी उत्रेगा ने यह बिना सराब का नसा है जो लग जातिके लगना मजा आता है मजा जय हिंद्र